इन बजट साल दोजर 24 पच्षिस में मोदी सरकार की तीसरी बजट का पिटारा खुला जिसमें बिहार राजी के लिए खुशभणी ही खुशभणी है जी के मोदी सरकार ने बिहार को बजट साल 24 में रोड, इंडस्टरी, कॉलेज, एार्पोर्ट देने का एलान किया है मतलब ये कि बिहार को इस बजट में उमीद से ज़ादा मिलता दिख रहा है फाइनेंस मिनिस्टर निर्मिला सीतर अमने बिहार को पटना पूर्णिया एक्सप्रेस वे बकसर बागलपूर एक्सप्रेस वे बोतकियार राजगीर वेशाली और दरभंगा सपर्ष और चोथे दो लेन ब्रिच का तौफा दिया है दो लेन का पूल बकसर 24,000 करोड रुपए की लागत से बनेगा वही 4,200 मेगावाट पावर प्लांट पिपोटी में 21,400 करोड रुपए की लागत से बनाया जाएगा यही नहीं बिहार को नए एरपोर्ट, मेडिकल कॉलेज भी मिल रहे है वहीं बिहार में employment से जुड़ी skill schemes की घोशना भी की गई है देखे बिहार में नौकरी को लेकर विधान सबचुनाव में जम कर वादे किये गई इसको लेकर केंतरी ने भी योजनाओ का पिटारा खोला है ऐसे में यह योजना पूरे देश के लिए है लेकिन बिहार के लोगों के लिए यह काफी फायदेवन साबित हो सकता है इसी कड़ी में वितमंद्री निर्मला सीतरमन ने PM पैकेज के तहत रोजगार से जुड़ी skill scheme की घोशना की यह योजनाओ EPFO में enrollment पर based होंगी जिसमें पहली बार काम करने वालों को पहचानने पर ध्यान दिया जाएगा वहीं पहली बार काम करने वालों को सभी formal areas में कारेवल में प्रवेश करने पर एक महीने की salary मिलेगी एक महीने की salary DBT के सरिये तीन किष्टों में 15,000 रुपए तक प्रदान की जाएगी इस लाब के लिए eligibility limit एक लाग रुपए पर महीना salary होगी और इससे 2.1 लाग युवाव को लाब होने की उमीद है इससे ये तो साफ है कि इस बार का बजट बिहार पर सबसे जादा महरबान होता नजर आ रहा है आपका इस पर क्या कहना है हमें comment section में लिके ज़रू बताएं और इस बार के पेश किएगा union budget से क्या आप खुश हैं ये भी ज़रू mention करिएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो like शेयर करना ना भूलें और हमारे चानल पैसा live को अभी subscribe कर लें